Good afternoon students, welcome to your maths class. आज हम करेंगे exercise 8.3, question number 4. Find the least number which is exactly divisible by 72 and 108. हमने वो छोटे से छोटा number, least means smallest, सबसे छोटा, least means सबसे छोटा. वो सबसे छोटा number find out करना है, which is exactly divisible by 72 and 108. जो की 72 और 108 दोनों numbers के साथ पूरा-पूरा डिवाइड हो जाता है. इन दोनों के tables में पूरा-पूरा डिवाइड हो जाता है. So, इस तरह के questions के लिए हमारी requirement होती है LCM. The required least number is the LCM of given numbers. So, we will find this. I have already written the question. And the solution is the required least number is the LCM of 72 and 108. And we will find the LCM. First, we will find the factors, prime factors of 72. 236 और 72, 218 और 36, 29 और 18, then 9 जो है वो 2 के table में नहीं आता. तो हम next prime number पर जाएंगे, that is 3. तो 3 के table में 9 आता है, इस लिए 3 3s और 9 and then 3 1s और 3. अब बड़े numbers में आप ये कैसे calculate करोगे, बार बार डिवाइट तो नहीं करके देखेंगे. हम क्या करेंगे? एक बार मैं आपको फिर से explain करती हूँ, यहाँ पर 72 number है. ठीक है? तो यहाँ हमने क्या करना है? हमें यह पता है, कि यह number 2 के table में आता है. बिकोज यहाँ पर, last में, once place पर, अगर हमारे पास 2, 4, 6, 8 या 0 है, तो यह number पूरा जो है, वो 2 के table पर divide होगा. तो हमने यहाँ पर divide करके नहीं देखना, हम mind में divide करेंगे, mind में divisions कैसे होती है, देखिए, हम 2 से divide कर रहे हैं, 2 के table में 7 नहीं आता है, तो 7 से छोटा number जो 2 के table में आता है, that is 6, और 6 कहाँ पर आता है, 3 पर, 2, 3 जा 6, हमने 7 में से 6 ले लिया, बाकी बच गया 1, वो 1 हम यहा पर pencil के साथ छोटा सा लिख सकते हैं, and the number becomes 12, 1, 2, 12, now 2 के table में 12 कहाँ पर आता है, 6 पर, 2, 6, 12, is it okay, next हम कैसे करेंगे यहाँ पर, क्योंकि यहाँ units place में फिर से 6 आ रहे है, यह number फिर 2 के table में जाएगा, will divide 36 by 2, अब 2 के table में 3 नहीं आता, 3 से छोटा number जो 2 के table में आता है, व 2, 1 जा 2, तो 3 में से 2 को हमने subtract किया, यहाँ पर फिर से हमारे पास 1 आ गया, और यह number बन गया, 16, तो 2 के table में 16 कहाँ पर आता है, 8 पर, 2, 8 जा 16, then 2, 9 जा 18, अब 2 के table में 9 नहीं आता, next prime number है 3, 3 के table में 9 कहाँ पर आता है, 3 पर, फिर से 3 आ गया, यहाँ पर 3, 1 जा 3, ठीक है अब 72 के factors हमारे पास क्या आ गया, 2 multiply by 2, multiply by 2, multiply by 3, multiply by 3, यहाँ पर 2 हमारे पास आया है, 3 times, और 3 आया है, 2 times, यह आपने arrow mark करके लिख देना है, then we'll find the factors of 108, 108, 108 को इसी तरह से हम divide करेंगे, यहाँ पर आप देखो, units place पर 8 है, तो यह number फिर से हमारा 2 के table में जाएगा, 2, 5s, 10, हमने 1 लिया, 1 नहीं जाएगा, हमने 10 को इकठा रहे लिया, 2, 5s, 10, कुछ भी remainder नहीं है, 2, 4s, 8, 10, then again, यहाँ पर units place पर 4 आ रहा है, यह number फिर से हमारा 2 के table में जाएगा, 2, 2s, 4, 1 remainder, 14, 2, 7s, 14, अब 27 में 7 आ रहा है units place पर, तो 7 even number नहीं है, 7 2 के table में नहीं आता, तो हम next prime number पर जाएंगे, that is 3 और 3 के table में 27 आता है, 9 पर, 3, 3s are 9, then 3, 1s are 3, अब हम 108 के factors लिखेंगे, 2 multiply by 2, multiply by 3, multiply by 3, multiply by 3, 108 के factors में 2 जो है, वो 2 times repeat हो रहा है, और 3, 3 times repeat हो रहा है, अब हमने next step में क्या करना है, LCM, LCM of 72 and 108 is, अब जैसे मैंने आपको बताया था, कि maximum number of time repetition जहाँ पर हो रही है, किसी भी number की उसको हमने लेना है, जैसे 2 जो है, यहाँ पर 72 के factors में 2, 3 times repeat हो रहा है, और 108 में 2, 2 times repeat हो रहा है, तो हमने 3 times वाला लेना है, 2 multiply by 2, multiply by 2, ऐसे ही next factor है 3, जो कि 72 में 2 times repeat हो रहा है, और 108 में 3 times repeat हो रहा है, तो again हम यहाँ पर maximum number वाले लेंगे, ज्यादा number वाले लेंगे, that is 3 times, फिर हम इन्हें multiply कर देंगे, 2 to the 4, 4 to the 8, 3 to the 24, 24, 3 to the 72, 72 multiply by 3, 216, यह है LCM of 72 and 108 is 216, this is your answer. Is it okay? इसी method से आपने इसका question number 5 अपने आप करना है, ठीक है मता? 5 and 11, question number 5 and 11 is your homework.